ओम शांति। आज की मुरली में बाबा ने कहा कि आप बच्चों के अंदर बहुत फिक्र होना चाहिए, बहुत उमंग उत्साह होना चाहिए कि तुम श्रीमत पर परिस्थान की स्थापना कर रहे हो। बाबा ने कहा कि ऐसे बाप को देखकर तो बच्चों के अंदर बहुत उल्लास आ जाना चाहिए। जैसे कोई बाप होता है ना जो बच्चे को बहुत प्यार करता है, है ना, और उससे बहुत उसको लगता है कि बाप से मुझे बहुत प्राप्ति होती है। तो जैसे ही बाप घर में आता है तो बच्चा क्या करता है, उछल नाचने लग जाता है, उमंग उत्साह में आ जाता है, उल्लास में आ जाता है कि मेरा बाप आया। तो बाबा ने कहा ऐसे ही जब बाबा आते हैं तो आप बच्चों के अंदर भी बहुत उल्लास आना चाहिए, खुशी आनी चाहिए, है ना। तो बाबा ने कहा लेकिन बाबा क्या देखता है कि बच्चे जो हैं अभी भी कीचड़ पट्टी की बातों में, बाहर दुनिया की बातों में, उन्हीं ख्यालातों में रहते हैं। बाबा ने कहा बाबा के ख्यालात कैसे हैं, बाबा के क्या ख्यालात चलते हैं रात दिन, कि ये स्पिरिचुअल यूनिवर्सिटी है, इस यूनिवर्सिटी से बच्चे जो हैं पढ़कर मनुष्य से देवता बन जाएं, ना, कि कैसे इनको मनुष्य से देवता बनाऊं ना। तो बाबा ने कहा कि बाबा को तो यही ख्यालात चलते हैं। तो उन्होंने कहा आप बच्चों के भी बहुत रॉयल ख्यालात होने चाहिए। फिर बाबा ने कहा कई बच्चे ऐसे हैं, है ना, जो गपोड़े बहुत मारते हैं, है ना, गप्पी होते हैं ना, तो गपोड़े क्या मारते हैं। बाबा ने कहा उनके अंदर ज्ञान का ग भी नहीं है, लेकिन एकदम खारे हैं, माना बाबा अंदर में ज्ञान का ग भी नहीं है, खारे हैं, लेकिन कहेंगे क्या कि हम तो बहुत ज्ञानी योगी हैं, हमको तो बहुत अच्छा ज्ञान है, योग है, दिखावा बहुत है, शो बहुत है उनका। तो बाबा ने कहा ऐसे बच्चों को माया कान से पकड़ लेती है। यहाँ पर कैसे आ-, कौन चाहिए, माना स्टडी है ना, स्टूडेंट लाइफ है। तो बाबा ने कहा यहाँ तो बड़ा अंतर्मुखी होकर के अपनी जांच करनी है, यहाँ पर शो तो चल ही नहीं सकता। बाबा के घर में तो कोई बहुत शोबाजी करे तो वो इस ज्ञान में चल ही नहीं सकता है। तो बाबा ने कहा इसलिए बाबा क्या देखता है कि थोड़ा सा भी पैसा अगर उनको मिल जाए तो उनको उल्टा नशा चढ़ जाता है, अगर बाबा थोड़ी सी भी महिमा कर दे तो उल्टे नशे में चले जाते हैं। ये बाबा ने किन की बात करी, खारे, जो गपोड़े मार रहे हैं, अंदर कुछ नहीं है। तो बाबा ने कहा कि आप बच्चों के अंदर तो बहुत खुशी होनी चाहिए। किस बात की खुशी, है ना, उल्टा अहंकार या नशा नहीं, लेकिन खुशी होनी चाहिए कि हम स्वर्ग के मालिक बन रहे हैं। और बाबा ने कहा बाबा तो किस्म किस्म से आपको रूहानी नशे की डोज रोज देता है, रूहानी नशा चढ़ाता है।
फिर बाबा ने पुनः कहा कि कईयों को बाबा क्या देखता है कि कईयों के अंदर मिथ्या अहंकार है ना। मिथ्या अहंकार माना कुछ करना नहीं, करना कुछ भी नहीं, लेकिन सिर्फ क्या है, अहंकार है कि हम तो पता नहीं क्या है। जैसे बाबा एक एक होता है कि आप कुछ कर रहे हैं और उसके बाद उसका अभिमान आ गया, लेकिन मिथ्या अहंकार माना कि कुछ नहीं कर रहे, करना कुछ नहीं, लेकिन फिर भी अहंकार है। तो बाबा ने कहा कि ऐसे बच्चों को देखकर बाबा समझ जाता है कि ये ज़्यादा समय चल नहीं पाएंगे। इसलिए बाबा ने कहा कि यहाँ क्या चाहिए, है ना, यहाँ पर अंदर की बहुत सफाई चाहिए, आत्मा बड़ी साफ शुद्ध चाहिए, है ना। शुद्ध माना कि माना बाप के साथ ऐसा नहीं अंदर कुछ नहीं, अंदर बाहर जो बाबा कहता है समान हो। तो बाबा ने कहा यहाँ तो ये पढ़ाई है ना, तो बाबा ने कहा इसलिए यहाँ तो आत्मा बड़ी शुद्ध चाहिए, बड़ी साफ चाहिए। इसलिए बाबा ने कहा आप सबकी क्या कहते हो, हमारी बाबा के साथ लव मैरिज हुई है। तो बाबा ने कहा एक की थोड़ी ना हुई है, लव मैरिज तो है ना अनेकों की हुई है, अनेकों ने बाबा के साथ जो है सगाई की है, लाखों की सगाई हुई है ना बाबा के साथ। तो बाबा ने कहा आप सबकी बाप के साथ सगाई हुई है। फिर बाबा ने कहा देखो आप कहाँ किचड़े में पड़े हुए थे। तो बाबा ने कहा छी छी दुनिया से आपको निकाला है, है ना, गंद से निकाला है। बाबा ने कहा, बाबा ने कहा ऐसे विचार करना चाहिए कि बाबा ने हम हमको कहाँ से निकाल रहा है। फिर बाबा ने कहा देखो जैसे होता है ना कि कई शहरों में स्लम एरिया होते हैं तो झुग्गियाँ बनी होती हैं, है ना, किनारे पर। तो बाबा ने कहा है ऐसे ही तुम कहाँ थे, ये बेहद की दुनिया में आओ तो ये बेहद की दुनिया जो है कीचड़ में पड़ी हुई है और तुम सब किस में रह रहे हो, झुग्गियों में रह रहे हो। अब झुग्गी क्या है? बाबा ने कहा ये शरीर तुम्हारी झुग्गी है, है ना, और बाहर क्या है? बाबा ने कहा बाहर तो कीचड़ ही कीचड़ है। तो वहां से बाबा ने हमको निकाला। बाबा ने कहा विचार करो तुम कहाँ थे, कहाँ सतयुग में और कहाँ आप पहुंच चुके हो, कहाँ सतो प्रधान और कहाँ एकदम तमो प्रधान। तो वहां से बाबा ने निकाल कर हमें अपना बनाया है। तो बाबा ने कहा तुम इस तुम आत्मा जो है इस शरीर रूपी झुग्गी में बैठी हुई है, वहां से बाबा ने निकाला। तो बाबा ने कहा जो निकल कर आ गए हैं उनके लिए तो जैसे संगम युग है, संगम युग है ना, तो उनके लिए किचड़ा नहीं है, हम तो किचड़े से बाहर निकला है। लेकिन बाकी सब कहाँ पर है, किचड़े में है। अब किचड़ा क्या है? तो किचड़ा यही विकार, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, इन विकारों के किचड़े में आत्मा पड़ी हुई है। लेकिन हम क्या है, हम एकदम ना। हम क्या पुरुषार्थ कर रहे हैं कि आत्मा को स्वच्छ शुद्ध बनाने का पुरुषार्थ कर रहे हैं बाप की याद से। फिर बाबा ने कहा कि इसलिए जल्दी से अपने शिवालय की स्थापना कैसे हो उसकी प्लानिंग करो, जल्दी जल्दी से शिवालय आए, अपने राज्य में जाएं। क्योंकि बाबा ने कहा देखो भारत कहाँ था, कहाँ स्वर्ग सतसतो प्रधान था और आज भारत क्या बन गया है। तो बाबा ने कहा इसलिए आपके ख्यालात बड़े रॉयल होने चाहिए। ये बहुत बड़ी स्पिरिचुअल यूनिवर्सिटी है वहाँ जहाँ हम पढ़ रहे हैं, तो आपके अंदर बड़ा रॉयल नशा चढ़ा होना चाहिए। लेकिन बाबा ने कहा बाबा देखता है बच्चों का माया नशा ही दबा देती है। फिर बाबा ने ये भी वार्न किया कि बच्चों के अंदर उल्टा नशा नहीं आ जाना चाहिए, है ना। कैसा उल्टा नशा कि बाबा ने कहा कि अपने आप को चेक करो कि हम क्या कर रहे हैं, कितना पढ़ रहे हैं, कितनी हम मदद कर रहे हैं ना। बाबा ने कहा ऐसे नहीं ये करेंगे ये करेंगे तो बातों के पकौड़े नहीं खिलाओ, है ना, करना है। बाबा ने कहा कई ऐसे होते हैं बस गपोड़े मारते हैं, हम ये करेंगे हम ये करेंगे और करेंगे कुछ नहीं। तो वो बाबा ने कहा कि ऐसे बातों के गपोड़े और पकोड़े नहीं खाओ, करके दिखाओ बाबा को। तो ये जैसे बाबा ने कहा। फिर बाबा ने कहा देखो देह अभिमान की भी कमाल है, कितनों को पतित बना देता है। और देही अभिमानी, बाबा ने कहा कि आत्मा को देही अभिमानी बनते हैं तो आत्मा शुद्ध हो जाती है। फिर बाबा ने कहा सिर्फ याद नहीं करना है, आपको दैवी गुण भी धारण करने हैं। और यही युद्ध चलती है माया के साथ। बाबा ने कहा आपकी युद्ध चलती है, इसलिए आपको आपका टाइटल क्या है कि अननोन वॉरियर्स। किसी को पता ही नहीं है कि अंदर में हमारी माया से गुप्त युद्ध चल रही है। तो बाबा ने कहा इसलिए याद करना है और याद से ही तुम्हारे अंदर की जंग निकलेगी। फिर बाबा ने कहा देखो बाप को भी याद करना है, टीचर को भी याद करना है, गुरु को भी याद करना है, तीनों को याद करना है। लेकिन कायदा क्या है कि पहले बाप को याद करना है, फिर टीचर को याद करना है, फिर गुरु को याद करना है। फिर बाबा ने कहा देखो बाबा यहाँ पर जो दे रहा है वो सब गुप्त है। जैसे लौकिक में भी कन्या की शादी होती है तो उसको गुप्त रीति से दहेज दिया जाता है, तो यहाँ भी बाबा ने कहा कि सब कुछ गुप्त है, शिव बाबा भी गुप्त है और यहाँ भी गुप्त दान दिया जा रहा है। बाबा ने कहा मैं गुप्त रीति से आपका श्रृंगार भी कर रहा हूँ। और बाबा ने कहा दहेज में क्या दे रहा हूँ आपको, क्योंकि शुरू में कहा ना आपकी लव मैरिज हुई है, कभी लव मैरिज कभी युगल बन जाता है तो कभी बाप बन जाता है, बहुरूपिया है वो। तो कहता है मैं तुम्हें दहेज में विश्व की बादशाही दे रहा हूँ, और वो भी गुप्त, किसी को पता ही नहीं है कि यहाँ हमको दहेज में विश्व की बादशाही मिल रही है। तो बाबा ने कहा कि ये जो मिल रहा है आपको गुप्त रीति से, तो बाबा ने कहा इस चीज़ की आपको कितनी खुशी होनी चाहिए अंदर। तो बाबा ने कहा बाबा को कोई अहंकार थोड़ी ना है कि बाबा सबको दिखाए, जैसे जिसको अहंकार होता है ना वो दिखाता है कि देखो क्या क्या मिल रहा है, लेकिन बाबा ने कहा यहाँ तो बाबा को कोई अहंकार नहीं है, बाबा गुप्त रीति से हमें सब कुछ दे रहे हैं, श्रृंगार भी कर रहे हैं, बादशाही भी दे रहे हैं, ज्ञान भी दे रहे हैं, और वो खुद भी गुप्त है। बाबा ने कहा लेकिन माया क्या करती है, माया सबको उल्टा लटका देती है, है ना। कहाँ कैसे लटका देती है माया? माया भी तो बहुरूपनी है ना, अगर बाबा बहुरूपी है तो माया भी कई रूप रचकर हमारे सामने आती है। अब एक रूप बाबा ने ये बताया आज कि बाबा कहते हैं अगर कोई श्रीमत मिलती है तो मूंझ जाते हैं कि ये ब्रह्मा की श्रीमत है, भाई की श्रीमत है, कि शिव बाबा की श्रीमत है, ये कौन बोल रहा है। तो बाबा ने कई बार बाबा ये कह चुका है, आज फिर बाबा कहते हैं कि ये सदा ये समझो कि ये शिव बाबा की श्रीमत है, अगर कुछ गलत भी होगा श्रीमत, आप, आप श्रीमत अनुसार चलो, बाबा ने जिम्मेवारी ली है कि अगर कुछ गलत भी होगा तो बाप जिम्मेवार है, उस गलत को भी बाबा ठीक कर देगा, है ना। तो बाबा ने कहा इसलिए कहीं पर भी मूंझो नहीं, संशय बुद्धि नहीं आओ, जो श्रीमत मिले उस पर आप चलते चलो। फिर बाबा ने ब्रह्मा भोजन की भी महिमा करी कि ब्रह्मा भोजन की कितनी महिमा है न, देवताएं भी ब्रह्मा भोजन के लिए तरसते हैं। तो यहाँ पर बच्चों को क्या मिलता है ना, यहाँ पर बाबा ने कहा कि जो बाबा की याद में भोजन बनाते हैं, है ना, वही खाने वाले और जो बनाने वाले हैं, है ना, उनका कितना भाग्य बनता है। तो बाबा ने ब्रह्मा भोजन की भी बहुत महिमा करी। फिर बाबा ने कहा कि आप लोग कहते थे ना ज्ञान, भक्ति और वैराग, ये भक्ति के ही शब्द हैं। तो बाबा ने कहा ज्ञान है दिन और भक्ति है रात, तो जब रात से वैराग आएगा तभी तो दिन आएगा ना, अर्थात जब भक्ति से वैराग आएगा ना, बेहद का वैराग, ना केवल भक्ति से लेकिन पूरी पुरानी दुनिया से वैराग आएगा, तभी बाबा ने कहा दिन आएगा।
फिर लास्ट में बाबा ने कहा मैं तुम्हारा बाप हूँ, विश्व का मालिक हूँ, इस सृष्टि रूपी वृक्ष का बीज रूप हूँ, मेरे अंदर ही सारा ज्ञान है, है ना, इसलिए झाड़ और बीज को याद करो और तुम्हारे अंदर बहुत खुशी होनी चाहिए कि अब हम नई दुनिया में जाने वाले हैं। और आज के वरदान में बाबा ने बेहद सेवाधारी कैसे बने, तो बाबा ने कहा कि बेहद की वृत्ति से अगर हम कोई भी कार्य करते हैं तो उससे क्या होता है कि बेहद के वाइब्रेशंस फैलते हैं और हम बेहद के सेवाधारी बन जाते हैं। तो बाबा ने कहा अभी परिवर्तन फास्ट करना है तो कोई भी, जैसे हम ड्यूटी बजा रहे हैं, कोई भी कार्य कर रहे हैं, चाहे लौकिक चाहे अलौकिक, लेकिन अपने संकल्प द्वारा ना वाइब्रेशंस फैलाएं, है ना, श्रेष्ठ संकल्पों द्वारा कर्म कर रहे हैं, लेकिन कर्म के साथ साथ संकल्प द्वारा, वृत्ति द्वारा बाबा ने कहा आप वाइब्रेशन फैलाओ। तो उससे क्या होगा कि वो वाइब्रेशन जो है पूरे विश्व में फैलेंगे, जिसको बाबा मनसा सेवा कहता है। तो उससे बाबा ने कहा कि आप बेहद के सेवाधारी बन जाएंगे। जैसे हद और बेहद के सेवाधारी होते हैं ना, हद के सेवाधारी माना कि एक लिमिटेड दो लोगों की सेवा कर ली, तीन लोगों की सेवा कर ली, या अपने सेंटर पे आने वाले जो लोग हैं बस उनकी सेवा कर ली। बेहद माना कि पूरे विश्व के सेवाधारी। तो वो मनसा जो है हमें विश्व सेवाधारी बनाती है ना। तो इसलिए बाबा ने कहा कि आप वाइब्रेशन बनाने की, फैलाने की सेवा अपनी ड्यूटी बजाते हुए भी अपनी वृत्ति द्वारा कर सकते हैं। तो ये जैसे बाबा ने कहा उससे आप बेहद के सेवाधारी बन जाएंगे। और आज के स्लोगन में बाबा ने शिव शक्तियों का श्रृंगार बताया। बाबा ने कहा जो शिव बाबा के साथ कंबाइंड शिव शक्तियां हैं उनका जो श्रृंगार है वो ज्ञान के अस्त्र और शस्त्र हैं। जैसे लौकिक में शिव शक्तियों के हाथ में बहुत अस्त्र शस्त्र दिखाते हैं और बहुत श्रृंगारी हुई दिखाते हैं, साधारण नहीं दिखाते हैं, उनको उनको श्रृंगारा हुआ दिखाते हैं और उनके हाथ में अस्त्र शस्त्र दिखाते हैं। उसी तरह से बाबा ने कहा कि ये गायन आत्मा का है कि आत्मा गुणों से श्रृंगारी हुई हो और उसके हाथ में ज्ञान के अस्त्र शस्त्र हो। तो ये जैसे बाबा ने शिव शक्तियों का श्रृंगार बताया। ओम शांति।